सवस्त रहने के 20 नियम बोजन हमेशा घूब चबा चबा कर अन्दपूरवक करें इससे पाचन क्रिया बेहतर होती है पेट समंदी कोई भी समस्य आउत्पन ही नहीं होगी सुबह उठकर सबसे पहले कुनगन पानी पेए कुनगन पानी के सहीवन से आपका पाचन दंदर बजबूत होता है वहीं नेकों विमारियां सरीव से दूर होती जाएंगी वर्क आउट जरूर करें सुष्त रहने के लिए वर्क आउट करना देन तो जरूरी है अति दिन 30-40 मिट तक वेवाम करना चाहिए पूरे दिन में प्रयाफ्त पत्रा में पानी पेए पानी पेने से सरीट टॉटॉक्स होता है इसके लावा आपका सरीव सही से काम करता है सुवे खाली पेट चाहे नहीं पीनी चाहिए बल्के चाहे पेने से पुरव खाली पेट गुंगने पानी का सेवन करे नाष्टा करना ना बहुने, सुबह का नाष्टा है जरूरी सुबह सही समय पर नाष्टा करने के आदत डालने चाहिए श्रीर को स्वस्त रखने के लिए, सुबह जल्दी उठना चाहिए और रात को जल्दी सोना चाहिए सुबह जल्दी उठना दिमाग की सेथ के लिए तो बेहतरीन है ही आपकी आगरता भी बेहतरीन होती है कबस से पीटत लोगों को शाम के समय अब इत्यका सेवन करना चाहिए और सुबह उठकर बातरूम जाने से पहले आप कम से कम एक गलास गरम पानी पिए रात को सोने से पहले दांतों को जरूर साफ करें इसके बाद एक गलास पानी पीकर ही सोना चाहिए खाना खाने के समय अतिक पारी नहीं पिए पीच में एक बार ही पानी पिना चाहिए खाना खाने के आदा घंटे बाद पानी पी सकते हैं योग करने के आदत बनाए, पती दिन योगा करना अमारे श्रीड के लिए लावदायक होता है, यह हमें कंभी बवारियों से भी बचाता है, प्रिज में रखे ठंडे पानी को पीने से बचने कोशिश करें, यह नाकिबल गले के लिए अनिकार कोता है, बलके अमारे श्रीड क अनिक बवारियों का जोखोगी बढ़ाता है, खाने खाने से पहले हातों को बहुत अच्छी तरह से दो लेना चाहिए, ट्वालेट और बातरों को अवेशा साव सतर रखना चाहिए, यहां से इन्फेक्शन फैलने अकत्र अधिक होता है, खाने में पॉस्टिक वोजन, कोया बिन तेल, असान फलावर वायल, आलग वायल या सरसूं का तेल इस्तिमाल करना चाहिए, सुबह कुछ देर दूप लेना जरूरी है, सरीर को विटामन D की अश्रुकता होती है, इससे अड़िया मजूद रहती है, सुबह की दूप लेने से विटामन D की कमी पूरी होत है, हमेशा सकारात्रमक्त सोच रखने चाहिए, और अपने काम हम जीवन में संतुर्थ बनाता रखना चाहिए, जरूरत से ज़्यदा तनाव नहीं लेना चाहिए, अगर आपको यह जानकर यह अच्छी लगी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक और शे सबंदी आपको वीडियो मिलेंगी, धन्यवाद